Hello everyone, myself Chandrabhan. आप देख रहे हैं अपना YouTube channel the nation builder teacher. जैसा कि आप सभी को पता है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर B.Ed वर्सेस ईटीटी को लेकर क्लैरिफिकेशन को लेकर एक केस चल रहा था मध्य प्रदेश के द्वारा, जिसके अंदर क्लैरिफिकेशन B.Ed के द्वारा लगाई गई थी कि जो फैसला आया है एनसीटी गजट नोटिफिकेशन रद्द को लेकर, जो राजस्थान के अंदर जब फैसला दिया गया वो किस तारीख से लागू होगा, उसी के रिगार्डिंग ये पूरा वीडियो है, जिसमें जज साहब ने क्लैरिफिकेशन का इसमें बताया है और B.Ed कैंडिडेट के लिए क्या कुछ कहा है। इसके अलावा D.El.Ed के कैंडिडेट हैं उनके लिए क्या गुड न्यूज़ है। इसके अलावा पंजाब में चल रही भर्ती तेईस चौंसठ के लिए ये ऑर्डर्स कितने मायने रखते हैं, ये बहुत ज़रूरी है। और सबसे अच्छी न्यूज़ है कि ये फैसला बिल्कुल क्लियर कर दिया गया है और अब किसी भी प्रकार का इसमें कोई दोहराई नहीं है और ये पूरे भारत पे लागू होगा, सिर्फ मध्य प्रदेश में ही लागू नहीं होगा। और इसमें फाइनल जो जजमेंट है वो आ चुका है और ये इसमें लगभग नौ पेज का ये जजमेंट है जी, कोर्ट ऑर्डर जो दिए गए हैं, जिसमें जज साहब जो रिटायर हो रहे थे उन्होंने अपना फैसला जो लिख दिया था और आठ अप्रैल को इसकी सुनवाई हुई और दस तारीख को उनकी रिटायरमेंट थी और ये ग्यारह आठ दो हज़ार तेईस को जो जजमेंट को लेके था, फाइनल जजमेंट के ऑर्डर जो है वो कर दिए गए हैं। इसमें बक जो अलग अलग तरीके की ए आई लगाई गई हैं वो दिया गया। इसके अलावा जो अलग अलग पार्टीज़ के जो वकील हैं उनकी पूरी इसमें लिस्ट दी गई है। इसके अलावा इसमें क्या लिखा हुआ है जी, फर्स्ट में आ, आप देख सकते हो ऑन the eleventh अगस्त। इसमें जो आ, जो चीज़ें काम की हैं या जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो डिस्कस करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी आपने काफ़ी चैनल्स पे आ, मेरे हिसाब से वीडियो देखी होगी। रमेश रोयल सर का चैनल है, वहाँ पे भी आपने देखी होगी। मेरे को जो जैसे जैसे चीज़ें इसमें पता चली है, जो जो अच्छा पॉइंट ऑफ व्यू लगा है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। ऑन इलेवेंथ अगस्त दो हज़ार तेईस this court dismissed a set of appeal against a judgment of the Rajasthan High Court date twenty fifth November twenty twenty one. आप सभी को पता है जी कि ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस को जो कोर्ट ने, इसी कोर्ट ने, जो सुप्रीम कोर्ट ने है जी, जो राजस्थान का केस था उसको लेकर जो चल रही था देवेश शर्मा वाला मामला था, उसमें जो है सेट ऑफ जो भी एप्ली जो केस दायर की, अपील दायर की गई थी वो उनको रद्द कर दिया था। ठीक है जी, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव जो नवंबर दो हज़ार इक्कीस को। तो इसके बाद जो इसकी प्रोसीडिंग है इसमें किस एलिजिबिलिटी को लेके रेट्रोस्पेक्टिव अपॉइंटमेंट या कुछ एक चीज़ों को लेके ये बातें की गई है। यहाँ पे सबसे पहले उन्होंने बताया कि प्राइमरी लेवल के लिए जो डिप्लोमाधारी D.El.Ed कैंडिडेट है वो ही वैलिड होंगे, B.Ed को कहीं भी इसमें नहीं रखा जाएगा आने वाली भर्तियों के लिए। इसके अलावा जो ऑलरेडी कैंडिडेट सेलेक्ट है उनके लिए क्या बोला है वो इस पर आप डिस्कस करेंगे। The Rajasthan High Court has held the primary level, ये जो इसमें बातें लिखी हुई है। ठीक है, Now अभी क्या मामला है, an application has been taken out by the state of Madhya Pradesh, Madhya Pradesh labelling it an application for clarification and the applicant seek for us to hold that the said judgment out to have prospective application only. ठीक है जी, through frame as an application for clarification it is in the nature of a review petition. उन्होंने बोला कि क्लैरिफिकेशन हमें नहीं लग रहा है, ये रिव्यू पिटीशन में जा रहा है, क्योंकि उस दिन जब जज साहब ये चीज़ सुन रहे थे क्लैरिफिकेशन का नेचर नहीं, ये रिव्यू का है, जो हमने फैसला सुना है उसी को आप कह रहे हैं कि एक बार उसे दोबारा देखिए, तो ये रिव्यू नेचर का है, क्लैरिफिकेशन का नहीं है। It is in the nature of a review petition only through the applicant here state of Madhya Pradesh. The said dispute is the subject matter of a large number of litigation in the various state and we are apprised that in the some high court the matter are pending. ये भी बात मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके कारण काफ़ी हाई कोर्ट्स के अंदर जो मैटर पेंडिंग है और हमें लगा कि ये मामला ज़्यादा मतलब सामने आ रहे हैं, ये मामले ज़्यादा सामने आ रहे हैं। Before us two set of parties are there, one set wants retention of the said judgment in its present form, the opposing side जो एलिगेशन लगा रहे हैं that it would be result in the loss of employment. तो कुछ एक जो अगेंस्ट पार्टी है वो बोल रही है इससे क्या होगा कि उनकी जो जॉब है वो चली जाएगी। और ये भी बात उन्होंने बोली है कि हाँ ऑलरेडी अपॉइंटमेंट, यहाँ पे ये देखिए जी क्या बोला उन्होंने, who already appointed a teacher in the different state on the strength of their B Ed degree, it is submitted that they had in enter their employment following a ligament course as per the notification issued by the respective appointment authority which did not stipulate D El Ed to the only requisite qualification. Now अब क्या चीज़ें निकल के आ रही है, having consider these factor and particularly the condition contention of the B Ed applicant that they had entered their employment as per the qualification criteria specified the appointing authority, equity should go in favor of the retention of their employment. Two parties हैं, टू पॉइंट्स, ये इंपॉर्टेंट, यहाँ से मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें निकल के आ रही हैं क्योंकि ऊपर इन्होंने बातें बताई हैं कि इस तरीके का हुआ, हम एडवर्टाइजमेंट निकल के आई, हमने वो फिल किया, हम जॉब में चले गए, हमारी क्या गलती है, इसमें इक्विटी का होना चाहिए, समता का मामला होना चाहिए, ये चीज़ें उन्होंने बोली। अब टू पॉइंट्स क्या हो रहे हैं, two points have been argued taking objection to the appeal of the present application, that is the state of Madhya Pradesh. The first one is that this application has been framed as uh, one for the clarification and actually and independent relief is uh, is asked for in this application. We have referred to this aspect of the controversy earlier in the this judgment. In our opinion this kind of application seek clarification out. ये इन्होंने सारी बातें इसमें बोली है कि इस तरीके से ये सारा कुछ रहेगा। In the given fact we find that the question as to whether the judgment would be prospective or not was uh, not was not stated by in the judgment delivered on eleventh August twenty twenty-three.
ठीक है जी। Ordinarily a judgment act retrospective unless it is specified state to the be be otherwise more this matter has been heard several occasion. ठीक है जी, ये सब बातें इसमें होगी। एक सेकंड, मैं इसमें जो अपने लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है वो मैं बता देता हूँ। यहाँ पे इन्होंने ये देखो जी, यहाँ पे लिखा है it is appear, यहाँ पे लिखा हुआ है कि as it is appear that a large number of candidate with B Ed degree had already been appointed. ये यहाँ से इंपॉर्टेंट चीज़ है, एज एज वाले से पॉइंट से। एक सेकेंड, ये देखिए जी, यहाँ पे जो लिखा हुआ है as appear that a large number of candidate with B Ed degree have already been appointed on the basis of eligibility criteria specified by the education authority. We do not think it to be adequate to effect their removal. ठीक है जी, हम सोचते हैं we accordingly hold that the judgment delivered by this bench on eleventh August twenty twenty-three shall have prospective operation. But परंतु क्या रहेगा, prospective operation of this judgment shall be only, उनके लिए होगा only those candidate who were appointed without any qualification और क्या लिखा हुआ है जी, और condition imposed by any court of law, यानी सब्जेक्ट टू आउटकम का मैटर नहीं होना चाहिए, कोर्ट में पेंडिंग नहीं होना चाहिए। कहने का मतलब है जो ऑलरेडी जॉब के अंदर है उनकी जॉब सुरक्षित है, परंतु जो जॉब के अंदर नहीं है या जिनका अभी फैसला नहीं आया या फाइनल आउटकम नहीं हुआ, इन्होंने यहाँ पे बोला है जी, यानी court of law the effect that their appointment would be subject to final outcome of the case which might have been instituted by them and such candidate were in regular appointment without any disqualification and were appointed in the pursuance of a no, uh, notice of advertisement where B Ed was stipulated to be a valid qualification. जहाँ पे ये बातें बोली गई, जहाँ पे ये लिखा हुआ था कि B.Ed एक क्वालिफिकेशन रहेगी, वहीं ये चीज़ होगी, पर सब्जेक्ट टू मैटर, यानी मामला जैसे मध्य प्रदेश का है जी, अभी पंद्रह अप्रैल को उसकी फिर से सुनवाई, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में मामले मामला जो सुना गया उसका ऑर्डर ना आने के कारण जो कल सुनवाई परसों सुनवाई हुई उसमें उन्होंने अपना फैसला नहीं सुनाया, क्योंकि उन्होंने बोला कि जैसे ही सुप्रीम कोर्ट का फैसला आएगा हम अपना फैसला उसी के अकॉर्डिंग बता देंगे आपको। वो ये बात होगी जी। Service of only such candidate shall not be disturbed because of this judgment. We have it clear that this benefit is only, किस किस को दिया जा रहा है, for candidate who were appointed per year, इससे पहले, इसका मतलब पहले, to the date of our judgment was deliver on eleventh August twenty twenty three, दो हज़ार तेईस, यानी ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस को जो फैसला आया उससे पहले पहले जो भी लग चुके हैं उन पे ये जो प्रोटो प्रो होगा, लागू होगा, ठीक है, पहले से लागू होगा, यानी इस डेट से, ओके, यानी पीछे से लागू नहीं होगा, ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस से लागू होगा। मैं selection of such candidate और their participation in the process of process Process will not be entitled them for a benefit under our present order. Okay. Moreover, the candidate having B Ed qualification whose appointment we are protecting in this judgment, जो जो हो चुके हैं उनको हम प्रोटेक्ट करते हैं, will have to undergo a bridge course. एक एक इंपॉर्टेंट बात ये भी निकल के आई इसमें, उन्होंने क्या बोला है कि ब्रिज कोर्स उनको करना होगा और ये जो बेनिफिट सिर्फ इलेवेंथ अगस्त दो हज़ार तेईस से पहले पहले जो हो चुके हैं उनको, और B.Ed में B.Ed जो सिलेक्ट हो गए हैं उनके लिए ये नहीं होगा, सब्जेक्ट टू आउटकम का मैटर नहीं होना चाहिए। ग्यारह अगस्त दो हज़ार तेईस से जो पहले पहले हुए हैं ज्वाइन, उनके ऊपर प्रोस्पेक्टिव ऑर्डर रहेगा, फाइनल आउटकम का मैटर नहीं होना चाहिए, अंडर प्रोसेस किसी भी प्रकार का मामला नहीं होना चाहिए। जैसे मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के अंदर सब्जेक्ट टू आउटकम था, उनके जब जब उनका प्रोसेस चल रहा था तो ये चीज़ें लिखी हुई थी, ठीक है। यहाँ पे क्या बोला है कि अगर B.Ed का कैंडिडेट सेलेक्ट सिलेक्शन ले भी चुका है तो उसको क्या करना है जी, विद इन वन ईयर, यहाँ पे लिखा हुआ है, ये देखो जी, for one year, within one year period उसको ब्रिज कोर्स करना होगा। और उसके लिए जो एन सी टी और जो शिक्षा मंत्रालय है उन दोनों को कहा गया कि जी आप इसका जो फ्रेमवर्क करेंगे और subject post under condition stipulated in the earlier part of this order, National Council for Teacher Education shall design such course under overall supervision of the Ministry of Education. Ministry of Education के अंडर एन सी टी ये करेगा और, और ये चीज़ें करने के बाद उसको एक साल के अंदर जो B.Ed के ऑलरेडी अपॉइंट हो चुके हैं वो इसे करेंगे, एक साल के अंदर उनको ये कोर्स करना होगा। अगर बाय चांस वो फेल हो जाते हैं, होते तो है नहीं क्योंकि उनको पता है जी उनकी जॉब चली जाएगी, अगर फेलियर हो जाता है, ये लिखा उन्होंने, failure any candidate participate in the complete course within the time framework given the concerned education authority will invalid, उसको बाहर निकाल दिया जाएगा, the appointment of such candidate. We also, उन्होंने यहाँ पे क्लियर कर दिया कि ये जो फैसला है पूरे भारत पे लागू रहेगा और ये फैसला है इसकी जितनी भी जो ए आई ए लगाई गई हैं वो डिस्पोज ऑफ कर दी गई हैं। We also make it clear that the direction contain in this order shall not be confirm to the applicant state, Madhya Pradesh के लिए नहीं है only, and shall shall cover all cases which may be pending in different judicial for uh, fora in any state or union territory on the same point of law. The present application stand dispose of in the above terms. Pending applicant if any shall also be stand dispose of. ठीक है जी, तो ये यहाँ पे सीनियर जो पर, ये इन्होंने जो फैसला लिखा है इसमें सारी बातें बताई गई है। यहाँ पे दो चीज़ें निकल के सामने आई जी, B.Ed के कैंडिडेट जो ऑलरेडी लग चुके हैं वो तो हैं जी सेफ, उनको नहीं निकाला जाएगा ग्यारह आठ दो हज़ार तेईस से पहले पहले। अगर ग्यारह आठ दो हज़ार तेईस से पहले पहले कोई भी सब्जेक्ट टू आउटकम है, अपॉइंटमेंट नहीं हुआ है, उनको वहाँ की जो हाई कोर्ट में जो मसला चल रहा है वो उसी के हिसाब से सब्जेक्ट टू आउटकम में उन्हें बाहर कर सकते हैं। ये जो मध्य प्रदेश में पंद्रह चार दो हज़ार तेईस को जहाँ पे ये होने वाला है सुनवाई होगी, वहाँ पता क्लियर हो जाएगा जी, पता चल जाएगा। और B.Ed के जो कैंडिडेट ऑलरेडी लगे हैं उनको विद इन वन ईयर अपना ये ब्रिज कोर्स करना होगा, नहीं तो उन्हें जॉब से निकाल दिया जाएगा। और ये जो फैसला है पूरे भारत में लागू होगा। अब किसी भी प्रकार का B.Ed और ई टी टी का केस अब नहीं लगेगा। इसके अलावा प्राइमरी के लिए जो आगे की भर्तियां होगी उसमें सिर्फ और सिर्फ D El Ed, B S T C, E T T के जो कैंडिडेट, jbt के जो कैंडिडेट है वो ही पी आर टी के लिए एलिजिबल होंगे। तो वीडियो कैसा लगा और आप कमेंट करके ज़रूर बताना जी। मिलते हैं किसी फिर इंफॉर्मेशन वीडियो में, तब तक के लिए राम राम।